हेलो पेरेंट्स, मैं Pinky स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Parents Help पे। My dear parents, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, राधे राधे। My dear parents, आज मैं अपने वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि अगर आपका बच्चा thumb sucking करता है या फिर उंगलियों को वो चूसता है, आप ये चीज़ कभी कभी नोटिस करते होंगे कि आपका छोटे बच्चे को ये हैबिट अगर लग गई है तो उसको आप किस तरीके से छुड़ा सकती हैं। तो प्लीज़ आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि कभी-कभी मैं एंड में आ, कुछ इंपॉर्टेंट बात बताती हूँ, तो अगर वो आप स्किप कर दोगे तो शायद आप उसको मिस कर दोगे। तो प्लीज़ यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो आप प्लीज़ एंड तक देखिएगा। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसको लाइक करिए और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिए और साथ ही बेल आइकन पर आप क्लिक कर सकते हैं ताकि जितनी भी मैं वीडियो बनाऊं उनकी नोटिफिकेशन आपको इमीडिएटली मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए कि अगर आपका बच्चा अंगूठा चूसता है या फिर उंगलियां को चूसता है तो आप उस प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉर्ट आउट कर सकती हैं। देखिए, मोस्टली ऐसा होता है, ये प्रॉब्लम सभी बच्चों में नहीं होती है, लेकिन मोस्टली ऐसे बच्चे होते हैं कि वो thumb sucking करना लग जाते हैं, उंगली चूसने लग जाते हैं। तो बहुत शॉर्टली मैं इसके कारण बताऊंगी, फिर मैं डायरेक्ट इसके आपको बताऊंगी कि आप किस तरीके से इसको शॉर्ट आउट कर सकती हैं। कि अगर जैसे बच्चा भूखा है और भूख में कभी-कभी हम अपने काम में इतने बिज़ी हो जाते हैं कि बच्चे को प्रॉपर फीड नहीं करा पाते या फिर खाना नहीं दे पाते, तो बच्चा उस कंडीशन में क्या करता है कि जो भी उसके आसपास सराउंडिंग में सपोज़ कुछ टॉयज़ है या फिर आ, कुछ भी खिलौने हैं या उसके पास कोई भी चीज़ है, तो या तो वो उस चीज़ को अपने माउथ में डालेगा या फिर उसके पास कुछ भी नहीं है। सपोज छोटा बच्चा है जो टॉयज़ वॉयज़ से खेलना ही नहीं जानता, दो तीन महीने का है, तो वो क्या करेगा ऐसे सिचुएशन में, वो अपनी उंगलियों को या फिर अपने अंगूठे को मुंह में डालना स्टार्ट कर देगा। धीरे धीरे उसको ये ऐसी लत पड़ जाएगी कि जैसे उसको दूध पीने की तलब उठती है उसी तरीके से अंगूठे चूसने की उसकी आदत पड़ जाएगी। अगर ये छोटे बच्चों तक ही सीमित है तो तो कोई इतनी प्रॉब्लम नहीं होती, धीरे धीरे ये जो प्रॉब्लम है सॉर्ट आउट हो जाती है। लेकिन अगर बड़े बच्चों में ये दिक्कत हो गई है तो फिर ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात हो जाती है, ठीक है। तो इससे बच्चे को क्या होता है, कई सारी जो मेजर प्रॉब्लम होती है अगर ये ठीक टाइम पर क्योर नहीं की जाती या सही समय पर इसको रोका नहीं जाता तो आ, रोका नहीं जाएगा तो बच्चे को बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। इससे पहले जो मैं आपको बताने वाली हूँ कि बच्चे के जो जो टीथ निकलते हैं, ठीक है, मिल्क टीथ अगर बच्चे के ख़राब निकले तो डेफिनेटली आप इस चीज़ को मान लीजिए कि जो उसके परमानेंट टीथ निकलेंगे वो भी उसके ख़राब हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि आप बच्चा इस तरीके से बार बार थंब को मुंह में ले रहा है या उंगलियों को इस तरीके से ले रहा है तो क्या होगा, जो बच्चे का ऊपर का जो जबड़ा है वो बाहर की तरफ थोड़ा सा धीरे धीरे वो बाहर की तरफ आ जाएगा। और सेम प्रोसेस क्या होगी कि अगर बच्चे के जो टीथ निकलेंगे वो भी बाहर की तरफ निकलने स्टार्ट हो जाएंगे, थोड़े से उभरे हुए या बाहर की तरफ निकलना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। और आने वाले टाइम टाइम में जब उसके परमानेंट टीथ निकलेंगे तो उसकी भी शेप बिगड़ जाएगी। कहने का सेंस यही है कि बच्चे के जो दांत है वो बिल्कुल भी प्रॉपर शेप में नहीं होंगे, ठीक। इसके अलावा बच्चे को जो प्रॉपर जो बच्चे का विकास होना चाहिए, डेवलपमेंट होना चाहिए, वो बच्चे का विकास नहीं हो पाएगा, बच्चा कुपोषण का शिकार हो जाएगा। क्योंकि बच्चे को जब भूख लगेगी तो वो क्या करेगा, दूध के लिए रोएगा नहीं, कुछ टाइम तो वो रोएगा, लेकिन फिर क्या होगा उसे, क्योंकि थम सक करने की आदत पड़ गई है तो वो दूध की जगह क्या करेगा, डायरेक्ट अपने मुंह में या तो उंगलियां डाल लेगा या फिर अंगूठा डाल लेगा, जिससे कि वो उसे चूसने लग जाएगा, ठीक है। बच्चे के बार बार अंगूठा चूसने से ये दिमागों की नसों पर भी असर पड़ता है और बच्चे का माइंड भी वीक हो सकता है। तो ये थी जो प्रॉब्लम थी जिससे कि बच्चे को अंगूठा चूसने से दिक्कत हो सकती है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन बच्चे के स्टमक में हो सकता है, बच्चे को लूज मोशन हो सकते हैं, बच्चे को पेट में इन्फेक्शन हो सकता है, क्योंकि आप जानते हो बच्चे हैंड वॉश करना नहीं जानते हैं और वो डिफरेंट टाइप की चीज़ों को छूते हैं, टच करते हैं और उसी हाथों उन्हीं हाथों को या अंगूठे को या उंगलियों को मुंह में डालते हैं, तो बहुत सारे बैक्टीरिया जर्म्स बच्चे के माउथ में चले जाते हैं, ठीक है। तो ये तो प्रॉब्लम थी कि जिनकी वजह से बच्चे अंगूठा चूसने की वजह से बच्चों को ये प्रॉब्लम हो सकती है, इनको बच्चा फेस कर सकता है। अब आप किस तरीके से इसको इम्प्रूव कर सकते हैं, छुड़ा सकते हैं। देखिए, छोटा बच्चा है, सिक्स मंथ तक का बेबी है, उसके लिए सबसे अच्छा सॉल्यूशन है कि अगर बच्चा आप देख रहे हो, नोटिस कर रहे हो कि बच्चा मुंह में अंगूठा डाल रहा है, तो आप पहले बात समझ जाइए कि बच्चा भूखा है, आप इमीडिएटली बच्चे को दूध पिला दीजिए। साथ ही साथ जब भी आप ये नोटिस करते हो कि बच्चा thumb sucking कर रहा है, तो आप कुछ भी ऐसी चीज़ बच्चे के हाथ में दे दीजिए जो उसे वो खा सके, ठीक है। सपोज सपोज़ आप बच्चे को बिस्किट्स दे सकते हैं या फिर कुछ खाने पीने से रिलेटेड कुछ भी जो चीज़ें हैं वो आप बच्चे के हाथ में दे दीजिए, ताकि वो अंगूठा चूसने के बजाय आराम से क्या करेगा, उस चीज़ को खाता रहेगा, जो कि बच्चे के पेट भी भरेगा और बच्चे के अंगूठे चूसने की आदत भी चली जाएगी। छोटे बच्चे में वैसे मैं पैसीफायर के लिए मना करूँगी कि पैसीफायर ना दें, लेकिन अंगूठा चूसने से बेटर है कि आप उसको पैसीफायर दे दें, लेकिन तब दें जब आपको ऐसा लग रहा है कि हाँ बच्चा बहुत ज़्यादा thumb sucking कर रहा है, तो उस कंडीशन में आप पैसीफायर दे सकती हैं, अच्छी क्वालिटी के दें और जब भी उसको दें उसे अच्छे से धोकर वार्म वाटर में अच्छे से बॉयल करके तब उसको दें। अदरवाइज़ अगर आपने गंदा वो दे दिया तो वो भी बच्चे को इन्फेक्शन कर सकता है, माउथ इन्फेक्शन कर सकता है, स्टमक इन्फेक्शन कर सकता है। तो आप पैसीफायर का भी यूज़ ले सकती हैं, लेकिन एक लिमिट में। मैं इसको सपोर्ट नहीं करूँगी कि आप दे दीजिए इसको, आप हर वक्त दे दीजिए, लेकिन आपको ज़रूरत पड़ रही है तो आप इसको दे सकती हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि बच्चे को आप जब भी रात में, बच्चे रात में ये बहुत ज़्यादा करते हैं कि बच्चे thumb sucking रात में बहुत करते हैं, तो आप ऐसी कंडीशन में बच्चे को जो कपड़े पहना रही हैं वो ऐसे पहनाइए जिसमें कि उसके हैंड ये पूरे उंगलियां और ये बिल्कुल कवर हो जाए, जिससे कि बच्चा उसको सक ना कर पाए और आराम से वो सो जाए। आप कोशिश करिए कि बच्चा रात दिन में आप सुला रहे हो तो दिन में भी आप उसको बच्चे को हैंड्स में ग्लव्स पहना दीजिए ताकि वो बार बार thumb sucking ना करे और आराम से सोता रहे। तो इससे भी काफ़ी हद तक बच्चे की जो हैबिट है वो इम्प्रूव हो जाएगी। और सबसे अच्छा सॉल्यूशन जो मैं बताने वाली हूँ वो बड़े और छोटे छोटे बच्चों के लिए तो नहीं, सिक्स मंथ तक के बच्चों को तो आप ये मत करना क्योंकि उनका मुंह का जो टेस्ट है वो बिगड़ जाएगा, वो बहुत ज़्यादा रोने लगेंगे। लेकिन बड़े बच्चों में आप ये कर सकती हैं, ठीक है। छोटे बच्चों के लिए बस आप इतना ही करिए कि उनको पूरे कपड़े पहनाइए, खाने पीने की चीज़ें उनको उनके हाथ में देते रहिए ताकि वो अंगूठा चूसने की बजाय उस चीज़ को खाते रहें। बड़े बच्चों में जो आ, मैं आपको बताऊँगी फेमाइट सॉल्यूशन करके आता है, वो माँ का दूध छुड़ाने के लिए या फिर बच्चे जो अंगूल अंगूठे या उंगलियाँ चूसते हैं उसको छुड़ाने के लिए फेमाइट सॉल्यूशन का आप यूज़ कर सकती हैं। उसके कुछ ड्रॉप्स अगर आप यूज़ करें तो बच्चे की जो अंगूठे चूसने की आदत छूट जाएगी। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप फेमाइट सॉल्यूशन यूज़ कर रही हैं तो प्लीज़ अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछें, बिना डॉक्टर के एडवाइस के आपको नहीं यूज़ करना। मैंने जस्ट आपको एक सजेशन दिया है, इसके बारे में आप किसी भी मेडिकल स्टोर पर जाएं उससे पूरी एडवाइस लें, गाइडलाइन लें, या फिर आप किसी अच्छे डॉक्टर से गाइडलाइन लें, उससे पूछें किस तरीके से यूज़ करना है। लेकिन फेमाइट सॉल्यूशन इसीलिए होता है कि अगर बच्चा बहुत ज़्यादा अंगूठा चूस रहा है या अंगुलियाँ या फिर माँ का दूध छुड़ाना हो तो इसमें ये बहुत हेल्प करता है। मैंने एक आपको एक आइडिया दे दिया है। इसके अलावा आप घर से क्या यूज़ कर सकते हैं, आप नीम का सॉल्यूशन बना लीजिए। और जैसे नीम की पत्तियां हैं, कोई भी कड़वी चीज़ ऐसी ले लीजिए, जैसे प्याज का रस है या नींबू का रस है या नीम की पत्ती है, आप बच्चे के अंगूठे पे या उंगली पर उसको लगा दीजिए ताकि बच्चा उसको अगर सक करेगा तो तुरंत इमीडिएटली बाहर निकाल देगा और उसकी ये आदत है वो इम्प्रूव हो जाएगी। तो आप इस तरीके से भी बच्चे की thumb sucking की और फिंगर सकिंग की हैबिट को आप छुड़ा सकते हैं। तो ये थी आ, सारी जानकारी कि आप किस तरीके से अपने बच्चे के अंगूठे चूसने की आदत को छुड़ा सकते हैं। I hope कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो, आप मेरे बताए हुए जो उपाय हैं वो आपको अच्छे लगे हो। तो प्लीज़ इस इन्फॉर्मेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए। अगर अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ इनको फॉरवर्ड करिए, शेयर करिए, लाइक करिए। और चैनल पर अगर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। कोई भी प्रॉब्लम है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके आप मुझे बता सकते हैं, मैं ज़रूर उनका आंसर आपको दूंगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।
हेलो पेरेंट्स, मैं पिंकी स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Parents Help में। My Dear Parents, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, राधे राधे।